हादुप मेरा नाम है देवत नंगरवाल आप देख रहे हैं इसे टेलीकॉम आपका चनल और आपकी डिमांड पर पहली बार इसे टेलीकॉम में आपको देखने मिलेगा डियेशोग जिसके वारे में पूरी में आपको आज इंफोर्मेशन देने वाला हूं यह वीडियो जित आपको डियेशो को स्प्लिन कर रहा हूं और दोस्तों इसको पार्ट में बनाएंगे और अभी आपको बताते हैं कि डियेशो की वर्डिंग किस तरह से होती है और अभी मैं कोई आपको सेक्शन बना के निए बताऊंगा पर बहुत जल्द इस पे एक सेक्शन लाओंगा औ कुछ जो अरेडी अप्लोडेट है वो नहीं कुछ नया इंदम जो आपको देखने को मिलेगा चो खास ही सटलिकों आपको पता है कि किस तरसे हम नहीं अपडेट लाते हैं तो यहां पर हम आपको बता रहे हैं डियेशो डिजिटल स्टोरेज और इसके बारे में इसके जो जब आप फर्स तायब डियेगे तो आपको से करना है और आपको इसको में जो हमने करका हुआ है बस एक साइट करके रखे लेना है और किस तरह से की working लेनी है तो इसलिए मैंने फोन भी आपे रखा हुआ है यह रैड्मी नोट 3 तो इसमें हम देखेंगे कि किस तरह से working इसमें हम देखा सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं तो चलिए आईए दियसो तो देखें दोस्तों यह है यूनिट का हमारे पास में जो मसीन है वह है यूनिटी सबसे बैस्ट अगर आपको भी मैं recommend करूंगा तो यही पर्चस कीजिए और अगर आपको आप सोच सब्सक्राइब करते हैं जो कि इंडिया के सबसे बड़े एक डिस्ट्रीटर में से एक है यह हमारा जो मॉडल है यह है यूनिट का यू टीडी टू वान जिलो टू सी की CEX जो कि है 100 MHz और 100 MHz क्यों है क्यों हमारे फोनों की जो फ्रिक्ष्पेंश होती है जिमें किस्टल 32 से लेके 50 और 60 MHz तक की फिर्ट्रीटर में रहती है तो यह हमें चेक करना है तो इसके लिए हमको 100 MHz का लेना है सपोज अगर आप इसको सस्ते के चक्र में 25 MHz का ले ले तो इसको आपको जो लेना है वो लेना है हंड्रेट मेगा हर्ट्स दिखा दिए आपर तो यह हमारा डो चैनल पर है दोस्तों इसमें चैनल वन और चैनल टू तो इसका यह कॉण्फरिकेशन है तो सबसे पहले हमें नोट करना है अगर आप कॉपी पैन उठा ले क्योंकि मैं आल क्योंकि अभी हम बिलीब करते हैं कि अगर आपके नोट अच्छे होंगे तो आप कुछ भी कर पाएंगे क्योंकि हर तरह की पढ़ाई हर जगे हो रही है पर अगर आपक आपको बोलना है 100 MHz डू चैनल का अब बुलेंगे सर दो चैनल क्यों तो आप देख रहेंगे यहां पर आपको अगर हम दो चैनल यूज करेंगे तो एक उपर फ्रिक्वेंसी और एक नीचे दो फ्रिक्वेंसी आप मेजर कर सकते हैं अब आप बुलेंगे सर एक टाइम पर सिंगल फ्रिक्वेंसी को मेजर कर सकते हैं और इस तरह का इंगल सा देखन行 già देखे जैसे आपको यहाँ पर पेन देखेंगे तो हुक की चैसे दिखाई देगी बिसीकली यह पिन कहां यूज होती है तो यह पूरा मैं इस वीडिव में बताने वाला हूं इस वायर का क्या मतलब है तो इस सारी चीज में आप इस वीडियो से जोरे रहिए पूरा तो यहां पर आपको डिखाई देगा यह सैवनिंच का आपको डिखाई दे रहा अब यह लोग अपर करने फो आसान है हमें किसी वीडा को प्रोध नहीं करना चाहते यह यह अपने लेविल पर, हम हम बहुत सरल पर बताना चाहते हैं कि इसमें सिर्फ वन टाइम आपको चीजों को एकुरेसी आपको सेट कर देनी हो फिर आपने बहुत ही कुछी चीज है जिसको आपको चेंज करना होता है जैसे सब्सक्राइब अब चेक कर रहा है तो एसी कपलिंग कपलिंग चेंज कर लिए बाती बहुत कम होता है कि इसमें आपको चेर चार करनी की जरूबत है तो दिखाए तो सबसे पहले जब भी हम डी एसो पर्चेस करते हैं तो यह हमारा देखे अनौप बटन है मैं आपको दिखा देता हूं यह म ऐखा कर देए सब्सक्राइं वीचैनल को यह बटनना पर दिखार खसटा ही यहाइव दिखाए नियुप में जो रिखार देखे रहा है refreshingill टो देखिए तो अब में century porn बंद कर दो तो इसमें यहाइख पर ऑफ दिखाई देसे यहाइघ रहा है जैसे की चैनल टू अगर हो जाएगा तो यह आपका पर कोभी फ्रिक्वेंसी आपको सो नहीं होगी तो यह अल्वेस रण होना चाहिए तो सबसे पहले एक लाइट यह चल गई अगर आप अगर आप अपने पर यहां लगा दिया चैनल टू पर और आप इसको चैनल वन आप अन करके चलना है तो आप कभी मेजर नहीं कर पाएंगे तो आपको यहां चैनल टू पर क्लिक करना पड़ेगा तो अब यहां पे तोड़ा पास आईए अब सबसे पहले आपको सेटिंग क्या करनी है देखिए दोस्तों सबसे पहले जब हम इसको पर्चस करते हैं तो अक्सर यह होता है कि किसी दूस ng Weki country में परेस करें किसी भी लेंगविज में हो सकता है तो यह चीजंगे बसे आपको बचंस में होती है तो आप यह बटन देख रहेंगे जोine मंदूरा पास लाकर देखा दीज़े यह यह यहां पर यहां पर झाफ्रेस ही तो यह आपका इस तरेृइसे ब्लॉइश Graphics हो और आप दिखे हर ब्लॉक के बाजू में एक लाइन दिखाई दे रही है मतलब इसको अगर आपको क्लिक करना है तो अगले पेज में जाना है जो कि यह पर तीन पेज़ेस है तो आपने F5 जसे यह हो गया डूसरा पेज यह हो गया तीसरा पेज और यह पापस आगए पहले प पालए याद रख लिए उसको लिख ले यूटिटी के बात डाए फोर प्रेस करें और इसके बाद में यहाँ पर आप इंग्लिस जाप कर ले दो लेकिए बस और इसको छोड़ दे तो यह automatically आपका चैनल इंग्लिस लेंग्वेज में सेलेक्ट हो जाता है तो यह तो हमें देख लिए है कि हमने सबसे पहले जो सेटिंग करनी है वह अपनी चैनल की तो दूसर यह तो हमने देख लिए कि सबसे पहले जो में सेटिंग करनी है अपनी लेंग्वेज की अब दूसर सेटिंग हमें क्या करना है हमें इसको कैलिब्रेट करना है सो कैलिब्रेशन चेक करनी के लिए यहां पर आपको सेल्फ एजस्मेंट दिया हुआ है तो आपको क्या करना है वन दबाना है क्योंकि वन क्यों दबाना है क्योंकि लाइन इस व्लोक पे आ रही है तो जैसे वन दबाइंगे तो आपको इसको कर Billboard कर देना है मैं एजुकिट करता हूं वन यहां पर आपको कुछ प्रंटेश दिखाई दे रहे होawn एक तो यह आपको कैलिबरेट कर रहा है तो यह आपको करना बहुत इंपोर्टेंट है यह first time आप करके उसको हर बार करने की जरूरत नहीं है सिर्फ one time self educate कीजे आप इसको total तरीके से reset भी कर सकते हैं यहां तो समझ पाना की कहा किया है तो इसको total reset करके आप सुरू से अपनी सारी सेटिंग को फिर से ला सकते हैं तो क्या क्या सेटिंग लानी है इस वीडियो में पूरा बता रहा हूं इसने पैन और कॉपी लेके बैठ जाईए एक बार से वीडियो को तो बाद में है फिर आप रख सकते हैं अपने पास जब भी भी आप DSO पर्चस करें तो आप जैसे कि देखे रहे हैं यह कैलिब्रेट हो गया है दोस्तो अब इसके बाद जैसे कि मैंने बोला अभी हम यूटिलिटी में ही है तो यूटिलिटी मतलब आप्शन्स तो यहां पर को दबाएंगे जैसे F1 तो आप देखेंगे तो बापस वही आ जाएगा से और एजिक्विट एंड क्लोस मतलब रिसेट पर भी कैलिब्रेट करेगा और आपके सारी फ्रिक्रेंसी को रिसेट करके आपको देदेगा तो अभी इस बार मैं क्लोस दबाऊंगा क्योंकि आप आपको अगले पेज में आपको यहाँ पर अगर वन दबाएंगे तो यह आपका वर्जन है तो यह आपका वर्जन देखा दीजे तो यह मॉडल नमबर है हाडवेर वर्जन यहाँ पर दिया है स्यल नमबर इस मॉडल का और प्रोडेक्शन डेट इस मॉडल की यहाँ पर बताएं कि 2020 है फिर सेल्फ एजस्मेंट पर जाना है और इस पर जाने के बाद इसको एजिक्यूट कर देना है बड़ाबर सिर्फ इतना करना है और कुछ नहीं करना कलर चेंज करना है तो यहां से नेस्ट जाके आप एप भी से इसको कलर चेंज कर सकते हैं तो यह तो हो गया यूटिलीटे का काम अब बात करते हैं कि क्या हमें नेस्ट करना है दोस्तों यहाँ पर एक आपको दिखाए जिर्फ दिखाए जिए थोड़ा पास लागे स्टोरेज का क्या होता है सबसे पहले आपको यह पर अगर आप चैनल 2 कर रहे हैं तो इसको सोर्सेश चैनल 2 कर दीजे अगर इस पर लगाए तो चैनल 1 कर दीजे तो इस टोड़ेज है तो हमें आपर सोर्सेश चैनल 1 इसको भी हमें बाइड डेपोल्ट इसको छिड़ना नहीं है बाकी हमें यहाँ पर भी दोस्तों किसी प्रक तो यहां पर आपको by default यहां पर अगर आप average रखेंगे तो ज्यादा बेस्ट होगा तो यह ज्यादा आपकी अच्छी setting यहां पर मानी जाती है तो यहां पर इसको average रख लेना है sampling आपकी real time होनी चाहिए बाकि एक real time है और एक equal time है तो यहां पर एक real time है तो real time आपको यहां पर रखना है और fast accuracy को आपको आपको टच नहीं करना है अब बात जाते हैं मेजर की तो मेजर पर जैसे मैं क्लिक करता हूं देखिए यहां पर आप जब भी भी कुछ भी मेजर करते हैं जासे कि मैं इसमें अभी एक protocol की line मेजर करूंगा यहां पर मेजर करते हैं तो आपको यहां पर कुछ line आपको दिखाए जरी है इसको आपको set करना है according to line सबसे पहले आपको यहां पर average यहां पर select करना है दूसरे पर period select करना है तीसरे नंबर पर rise चौदे नंबर पर fall और पाच्छो नंबर पर width तो यह पूरा आपने लिखन है दोस्तों कि क्या क्या है पर select करना है एक बार setting करके छोड़ दोगे तो आपका DSO का काम हमेशा हो जाएगा मतलब आपको फिर दूसरी बात करने के जबत नहीं है अब देखे चैनल 1 पर frequency आ तो मैं आपर average select करता हूं तो मैं क्या करूंगा 1 दबाऊंगा और वोल्ट पर ज अपने पिरट सेलेक्ट करना है तो बापस आपको फ 2 दबाना है और इस बार टाइम पे जाना है और यह आपको फ 3 दबाना है तो यह period अगया और यहां पर हम बात करेंगे 3rd पर आपको यहां पर राइस select करना है यह ऑप्यट फॉल्ट यह बाइट एक option से इसको select करके रख तो इस तरह से आपको अपने सारे चैनल को यहां पर स्लाइट करना है तो दोस्तों यह आपको देखें यहां पर विद्ध आ गया तो यह एक आप स्लाइट करके छोड़ दीजेगा यह आप लिख लिजे मैं फिर से बोला हूं जो भी मैंने समझा है उसको रिवाइस करके अच पाड़ी क्लोच तो यह से आपने मेजर से करनी हैं कभी बीजैसे हम चेक क rush ke著 है तो अकर आपस byring से ल यहां Drag tel दबाके आभी तो अब बनिक्रक्रूषट को वापस देख बाक्त शूँकर अब बात करते हैं करदे आप जैसे ही कि यहां पर देख रहे होंगे आपको यहां पर एक menu दिखाई दे रहा होगा जैसे मैं करूंगा तो अगर आप से वोल्ट देखना चाते हैं तो आप वोल्ट देखना चाते हैं तो आप टाइम देखना चाते हैं तो फ्रिक्वेंसी सो जाएगी और अगर आप ट यहां पर लम्बा होगा होगा و दो सैट्टिंग यह आपका टेस्ट पोvoyंट है और नीचे आपका कॉमन है टो आपको क्या करना है इस वाले को इस और को अपको ग्राउन करने और यहां पर आपको यह लगाना है और यहां से आप इसको connect करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर देखें तो आपको यहां पर frequency यहां पर देखेंगी मैं आपको दिखा रहा हूं major में तो देखें जैसी में major में मैंने select किया हुआ है तो दूस्तो जैसी है आपने ट्क किया तो सबसे पहले आप यह करें कि आप सबसे पहले एक आटो का बटन क्लिक कर दें अगर आप कन्फ्यूज हो रहे हैं कि क्या क्या सेटिंग आपको करनी है तो एक बार आप अपको फ्रक्यंट करता है आप क्या है और दिखाई कर रहे हो और अपको तो यह तो इम् everything 4 सबस्क्राइब से आपको प् solved Cookie को दिखाई तो सब्सक्राइब है क्या अब इसको chic आप लेयां कि आप मेराव अब यहे और प्रप्लस और माीन सब्सक्राइब करता हूं तो मुझे क्या करना पड़े गा मुझे चैनल 1 को सेलेट करना पड़ेगा तोदी की कप्लिंग यहा जाओंगा और इसको यहां पर डीसी में सेलेट कर दूंगा तो आप छला vacant तो यह आपको जो दिख रहे है यह तो यह इक ब्लॉक आपका इतने आपके टाइम को मतलब इतना आपका हर्ट तो यह 200 microsecond hertz यह आपको बता रहा है कि इतने hertz पर आपको frequency आपको यहाँ पर मिल रही है यही चीज़ आपको channel 2 पर करनी है यहाँ से voltage का adjustment होगा देखिए है यहाँ लिखा हुआ है voltage और यहाँ से आप adjustment कर सकते अपनी frequency का तो देखिए जैसे 2 है इसको 3 5 voltage करना है तो अगर मैं इसको clock wise तो यह कम होगा और अगर मैं इसको एंटीकलॉग वाइस घुमाउंगा तो यह बढ़ेगा अलब यह उल्टार कि जीसे काम चाहिए तो देखे पांच हो गया और मैं इसको क्लॉग वाइस गुमाता हूं तो दो हो गया तो जैसे कि आप इसको देख सकते हैं बाकि यहां से आपके जो Recurator आपको दिखाए रहे होँगे यह फ्रक्विंसी को कम और ज्यादा करने के लिए और जैसे कि मैंनें बता है टेस्टिंग करने के लिए आप ईंटा दबा दिजिए और यहां लाता के बढ़ो कर लिए आपकी फिर्क्वेंसी किस तरह से कैलिब्रेट कर रही है आपको कितने हट्स मिल जाता हूं तो यहां पर आप चेक कर रहे होंगे देखिए एवरेज जैसे यहां पर 1.8 वोल्टेज यहां पर और इस तरह से आपको यहां पर देखने को मिल ला है करेंगा सब्सक्राइब करना चाहिंता हờं तो आप अमसरा यहांट देखें हमें कितनी प्रेंश हिए हमनगी आप मिल लगई है यहां से आप से कल देकिते हैं अगर वोल्ट में मैं कर पहां वोल्ट या उल्य स्क्रमाओं लॉग्छलिय तो यह दो चीज तो आप से आप अपने डिस्प्ले को देख सकते हैं अपने options में सेटिंग में जा सकते हैं और आप अपने skin कर सकते हैं language चेंज कर सकते हैं और इसको रिसेट कर सकते हैं stories को आपको छेड़ना बिल्कुल भी नहीं है इसको नो बाइड डिफॉर्ट देना एक वार पर आप जा सकते हैं और सिंपल मूड से आप इसको जैसे मैंने बॉला average तो देखें यहां पर मूड आपको चेंज होते हुए देखें यहां पर जैसे simple मूड है पीक मूड में देखिए इस तरह का आपको दिखाई देगा और सारी चीजे यहां पर एक option की तरह मुझे यहां पर दिख रही है फिलाल मैं इसको हटा देता हूं डिस्पली की बात करेंगे तो मुझे यहां पर वैटर रखना है जैसे कि मैं बता रहा था अब देखें मैंने डॉर्ट रख दिया तो देखें किस तरह से आ रही है और यही आपको लाइन आपको सीधी दिखाये रही है हो यहां पर ती हम ओगे यह बोल्ट होती है और यहां पर जो चीज दिखाते हैं यह इतनी फिर्क्रेंसी यह चल रही है सो सपोज यह हो गया आपका एक बोल्ट यह हो गया दो और यह हो गया तीन मतलब आपकी तीन बोल्ट आपको यह आपको जो भी फ्रिक्वेंसी के आप पॉइंट पर टेस्ट पॉइंट पर लगा है और यह आपको टाइम बता रहा है यह आपको बता रहा है यह इतने टाइम इतने ग DVL यह पर इतना फट के आप चला सब्सक्राइं कि एक दो तीन सेकेंड आपका यहां पर व्ल hands को यही हट होते हैं कि कितना सैकल में कि 15 सो बீसिकली सब्सक्राइब को यहां रखना आप आप करूं तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं यहां पर तो यह सारी चीजे बताने के बाद दूस्तों बताता हूं कि क्या इसके साथ आता है और जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं कि जो पल्स आपको देखाई दे रही है यह आपको थोड़ा सब आपको सीधी दिखाई नहीं जया से अगर हम मान लीजे हम अपनी पल्स को इस तरह से हम अपनी पल्स इस तरह से देखना चाहते हैं एक शृल्ँ उस तरह से हो छतम हो akak तो हमें इसको अगर self adjustment करना है अपनी पल्स का तो हम किस तरीक से करेंगे मैं आपको यहां से दिखाता हूं तो इसके आपको इसके साथ में एक इसके प्रोप में इसको रखना पड़ेगा और इसके रखना पड़ेगा तो यहां पर इसके प्रोप में इसको रखना पड़ेगा और इसके रखना पर देखें यह पर आपको किस तरह से यहां पर बैंड देखने दे रहे हैं तो बिल्कुल देखें शुरू यहां पर आपको तो यह आपकी पल्स आपको इस तरह से सब्सक्राइब यहाँ कर सकते हैं कि बहुत दोeni के करना है तो सबसे पहले आगर मैं बात करूँ आप करेंगे आप यहां से रिसेट कर देंगे रिसेट करने के बाद में दोस्तों आप यहां पर इसको बिल्कुल छीरिये मन यहां पर यहां आप रहे हैं और सब्सेंट करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे और यहां पर यहां फो देखाई है अब उसके बाद अगर में हाप में चेक करूंगा कि कर सरा कर सर में आप देखें तो यहां पर आप कर से यहां पर देड़ आजाते हैं जैसे यहां पर में बैटी आर्टी ने बताया था इस दिर्था से य दूसलागा से डृणक यह ब rant कर दो यह आपकी timing है और preset इसको off रखना है बाकि इसमें कुछ भी आपको छेड़ना नहीं है यूटिलीटी इस अब हो गया जब भी आप इसको चालू करें और जब एब बार काम कर लें या कभी भी कोई नया काम करें तो one time आप इसको auto दबा देंगे तो आपका ही फायदा है यह आ आप इसको ground कर देंगे तो देखिए यह ground हो गया और आप इसको DC कर देंगे तो देखिए यह DC हो गया तो basically अभी मैंने इसको देखिए AC किया हुआ है क्योंकि मैं अभी जो line check कर रहा हूं वो line check कर रहा हूं एक चालू हैंसाइट है यह देखिए यहाँ पर यहाँ आप दोस्तों USB की frequency आप कैसे चेक करेंगे आप सुचेंगे सब charging की चेक कर रहे हैं तो मैं आपको बता दू मैं एक protocol यूज कर रहा हूं जैसे data communication है आप देखिए data communication दो तरह के आते हैं serial में आप देखेंगे कि USB JTAC और बहुत सारे data connection SPI I2C connection है तो यह connection है यह सारे हमार प्रोटोकॉल है और प्रोटोकॉल के तहट हम अपने data को transfer रिसीब करते हैं तो जैसे आप तो सब जनते हैं कि mobile का data transfer रिसीब करते हैं वो USB से करते हैं और C type connector वो सारे USB के XT type में आपको 3.0 का वर्जन देखने को मिलेगा और नॉर्मल आप इस connector पर 2.0 वर्जन देखने को मिलेगा जो कि आपको लगबग 400-500 kb पर सेकेंड के सब्सकर data transfer करेगा और रिसीब करेगा तो data transfer रिसीब करने की जो frequency आप मेजर कर सकते हैं डी एसो से सब्सक्राइब को फॉल्ट आता है और यह होता है कि सब मेरा phone connect नहीं हो रहा है या मेरे को programming या करना है या जैसे phone connect नहीं हो रहा है या फ्लैसिंग करनी है तो आप चेक करें कि सब्सक्राइब करें कि सब्सक्राइब करते हैं तो अब तो रसा एक और बार यहां पर option में बता दूँ जब हम CH1 को select करते हैं तो यहां पर एक options बनकर आ जाता है coupling जिसे मैं बता है DC और AC और यह आपको bandwidth limit है यह आपको select नहीं करनी है और जो यह limit आपको दी हो है BW जो bandwidth limit दी हुई है यह आपको select नहीं करनी है है voltage division इसमें आपको कुछ भी सेलेट नहीं करना है अगर आप हाय वोल्टेश पर काम करेंगे तो इसको आपको 10S 100 जैसे आप CFL आप चेक कर रहे हैं तो इसको 1000 या मलब जो भी बरे आप वोल्टेश चेक करेंगे हाला कि मैं 1X पर काम कर लूँगा तो मैं 10X पर भी कई कर सकते हैं बड़ अगर इसका भी नॉलेज हो तो आपके लिए और भी बैस्ट होगा क्रिसी दिन मैं इसके लिए एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें बाखी सैडिंग करता हूंगा कि सैट टू जीरो क्या होता है यहां पर आपको जो डिखाई दे रहा होगा सब इसके लिए अब ऊपर तक लाओंगा यहां पर तो यह देखें यह थोरा रुक गई है और यह रुककर आप इसको चेक कर सकते हैं और यह चीज आप मेजर कर सकते हैं सब्सक्राइब यहां सच काने की क्वाट। करना चाहता हूं क्योंकि यहां पर मेरे को मेरा फॉन हो रहा है तो आपको करना क्या है यह आपका टेस्टिंप पॉइंट है यह आपका ग्राउंड है और हम इसको रखते हैं दीची पर हमने रखा हुआ है यह देखिए यहां पर यहां पर यहां पर देख सकते हैं यहां पर हमें 8 कलो हर्ट की यहां पर फ्रक्वेण् continu आपको मिरमें हे चैंद मिलड़ अब देख करते हैं और यहां उपर बढ़ा दिय Caroline फ्रक्व backstory से सचेंड्ध आपको दीखा देघ्रे होंगे और अगर मैं टाइमिंग बर्हा देता हूं यहां पर आप अगे कि आपके तो यह आपकी फ्रिक्वेंसी यह यूएजबी डाटा प्लस और डाटा माइनस कि फ्रिक्वेंसी है जो आपको देखने बस सिब इतना देखना है अगर मालीज आपने यह लगाया और आसको अदमी म जाथ सीधी साइक्ल जाती है i by a uh संद्लग के शेटन अ की इन आधो की नहीं हो गई है तो किलाइन हो गया है हार जगह क्लोक सत्रेक्ड शेटा है हरे section में move होता है आप महाँ पर इसको check कर सकते हैं आपका wifi हो गया है और बहुत सारे sections के लाबा दूस्तों सबसे बड़ी बात की purchase करना चाहिए की ने चाहिए तो यह मैं आपको बता देता हूं अगर एक अच्छा budget है अगर आप इतने level तक सीख गए है अगर आपको IC लगाने लेवल पर है आपको अभी tracing का knowledge नहीं है या आप सीख रहे हैं अभी भी आप supply अभी भी आप यह सोचते हैं कि यह करेटर की यह line कहां जाती है तो वह धूरने के लिए उसको पता करने के लिए डाइग्राम सरके नोटिस करने के लिए सब के लिए थोड़ा वक्त लगता है और जब तक आप पूरा वक्त अपना उतना उस उस पर देंगे तब एक अच्छे टैक्निशन मनेंगे और उसके बाद यह आप उपने जरूर रखे शुरू आज में लेकर बैठ जाएंगे सिर्फ चमकाने के लिए या रखने के लिए तो अगर यह रखते तो हम बहुत पह कुछ नहीं करेंगा दस दिन बाद जाके जब तक वह जीरो हो जाएगा उसके साथ अपने कुछ वीडियो इसके साथ में क्या देखना चाहते हैं और हम आपको इसमें कुछ नया एक सेक्शन से लेकर आएंगे और एक किस तरह से फॉर्ट फांडिंग करें रहे हैं हाला कि अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू वेरे मच और अगर आपको पढ़ने आना है तो पढ़ने आसाते हैं हमारी दो वेबसाइट है www.acrtelecom.info एक हमारी वेबसाइट है www.acrtelecom.com दोस्तों उसके अलावा एक मेरी बुक है आप यह सब्सक्राइब करने के बाद में आप बहुत अच्छे टेक्निसन बन जाएंगे बिल्कुल भी नहीं बनीगे आपको थोड़ा सा नॉलेज जरूर मिलेगा हो सकता है कि कुछ जहां डाउट हो वो डाउट हो जाएंगे बाकी इसको इसको करने से आप दुकान नहीं खुलना इंडे करते हैं